आपने बहुत बार देखा होगा कि जस्ट अभी अभी जन्मा हुआ बेबी, इवन इनफैक्ट बड़े बच्चे भी छः सात आठ महीने के, जब भी पेशाब करने वाले होते हैं तो बहुत रोते हैं, या पेशाब हो रही है तब भी बहुत रोते हैं, और पेशाब जैसे हो जाती है तुरंत शांत हो जाते हैं। और ये पॉटी के साथ भी होता है। जब पॉटी इनिशिएट होने वाली है, जब पॉटी आने वाली है, तब वो बहुत ज़ोर से रोते हैं और फिर जैसे ही पॉटी हो जाती है वो शांत हो जाते हैं। ये क्यों होता है? बहुत से पेरेंट्स डर जाते हैं कि उनको लगता है कि पेशाब में कोई तकलीफ़ तो नहीं है या किडनीज़ में कोई ख़राबी नहीं है। तो आज इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि बेबीज़ पेशाब के टाइम या पॉटी के टाइम क्यों रोते हैं, क्या नॉर्मल है और क्या एबनॉर्मल है, और आपको डॉक्टर के पास कब लेके जाना है। तो सबसे पहला तो ये क्यों होता है। जैसे बेबी जन्म लेते हैं उनको अभी तक सेंसरी डेवलपमेंट इतनी पूरी तरह से नहीं हुई होती है। मतलब उनको नए सेंसेस क्या होते हैं, जब ब्लैडर फुल होता है, जब पेशाब आने वाली होती है तब कैसा फील होता है, ये उनको अभी तक समझ में नहीं आता है। और उनको कुछ भी एक्सप्रेस करना हो तो एक ही लैंग्वेज पता है, वो है रोने का। तो जैसे ही पेशाब अपने ब्लैडर में भरने लगती है, ब्लैडर का प्रेशर बढ़ने लगता है, और ये प्रेशर हम बड़े लोग फील कर सकते हैं, हम समझ सकते हैं कि ये क्यों हो रहा है, पर बेबीज़ ये समझ नहीं सकते हैं। और जब उनको पेशाब करनी होती है, जब पेशाब इनिशिएट करनी होती है, शुरू करनी होती है पेशाब करना, तब उनको एक अलग सा डिस्कम्फर्ट फील होता है, और ये डिस्कम्फर्ट की वजह से वो रोते हैं, क्योंकि उनकी बॉडी, उनका दिमाग ये समझ नहीं सकता है कि ये पेशाब इनिशिएट होने की क्रिया है, इसलिए वो रोना चालू कर देते हैं। और वो डिस्कम्फर्ट की वजह से वो रोना थोड़ा स्ट्रांग रहता है, थोड़ा हार्श रहता है, और जैसे ही पेशाब हो जाती है वो शांत हो जाते हैं। कुछ बच्चे पेशाब के बाद भी रो सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर एक बच्चा पेशाब के बाद तुरंत शांत हो जाए। ये दोनों में कॉमन है, लड़का हो या लड़की, और ये पॉटी के टाइम भी सेम चीज़ हो सकती है। और ये हर पेशाब के टाइम नहीं होता है, दिन में कभी भी हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है, उसका कुछ फिक्स्ड रूटीन नहीं होता है उसका। जब भी बेबी को डिस्कम्फर्ट लगता है वो रोना चालू कर देते हैं। अब काफ़ी पेरेंट्स इसकी वजह से वरीड रहते हैं कि उनको समझ में नहीं आता है कि बेबी क्यों रो रहा है, पेशाब के टाइम पे क्यों रोता है, इतना ज़्यादा क्यों रोता है। तो ऐसे पेरेंट्स को ये कुछ चीज़ें याद रखनी है। अगर ये चीज़ें आपके बेबीज़ में है तो आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, और कुछ अलग चीज़ें अगर है तो आपको आपके डॉक्टर के पास तुरंत लेके जाना है। तो नॉर्मल क्या है सबसे पहले वो देखते हैं। अगर आपका बेबी अच्छे से यूरिन पास कर रहा है, दिन में कम से कम पाँच से छः बार यूरिन पास कर रहा है, उसको कोई बुखार नहीं है, दूध अच्छे से पी रहा है, पेशाब अच्छे से कर रहा है, उसकी स्ट्रीम आपको देखनी है। जब भी पेशाब करता है दिन में कभी भी एक बार भी देख लिया तो भी काफ़ी है। आपको ये देखना है कि उसके पेशाब बाहर कैसे निकलती है। अगर वो धार के फॉर्म में निकल रही है तो आपको कुछ टेंशन की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके पेशाब का रंग कैसा है, उसमें कोई ब्लड तो नहीं है, वो पॉटी ठीक से कर रहा है और उसकी ग्रोथ अच्छे से हो रही है, वेट गेन अच्छे से हो रहा है।
अगर ये चीज़ें हैं तो आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर को बुखार आ रहा है, भले वो कितना भी कम हो, 99.6 क्यों ना हो या 100 क्यों ना हो, या वो फीड नहीं ले रहा है, अच्छे से फीडिंग नहीं कर रहा है, अगर उसके पेशाब का बहुत स्मेल आता है, अगर वो एकदम डार्क येलो कलर की पेशाब करता है, कम पेशाब कर रहा है या पेशाब में खून आ रहा है, अच्छे से ग्रो नहीं कर रहा है, उसका वज़न नहीं बढ़ रहा है, अगर इनमें से एक भी चीज़ हो रही है तो आपको तुरंत आपके डॉक्टर के पास लेके जाना है। कोई भी एंटीबायोटिक बिना किसी को पूछे चालू नहीं करना है, क्योंकि अगर पेशाब का इन्फेक्शन है तो उसको पहले यूरिन का टेस्ट और फिर कल्चर, यूरिन का कल्चर, ये देखने के लिए कि कौन सा जंतु पेशाब में है, ये करना पड़ता है। तो बिना किसी डॉक्टर को दिखाए कभी भी एंटीबायोटिक्स चालू मत करना। ये पेशाब के टाइम रोना काफ़ी महीनों तक रह सकता है। कुछ बच्चे तो एक दो साल के होने के बाद भी पेशाब के टाइम रोते हैं। जैसे उनका टॉयलेट ट्रेनिंग शुरू होता है, जैसे वो खुद बताना चालू कर देते हैं कि पेशाब लगी है या पॉटी लगी है, तब ये रोना अपने आप बंद हो जाता है। तो आपको उसके लिए स्पेशल कुछ ट्रीटमेंट करने की या स्पेशल कुछ मेडिसिन देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस आपको जो डेंजर साइंस बताए, जो एबनॉर्मल चीज़ें बताए, वो बस ध्यान रखनी है। अगर उसमें से एक भी चीज़ दिखती है तो आपको तुरंत आपके पीडियाट्रिशियन के पास लेके जाना है।